तो फिर से कंग्रेचुलेसन, कल के मैच के अंदर भी आपने दबा कर पैसे छापे होंगे भैया। आखिरी 10 दिनों से ना लगातार वर्ल्ड कप के अंदर हमें कोई हरा पाए। आप टेलीग्राम पर पूरे टेलीग्राम में जाकर कंपैरिजन कर लो। कल के मैच के अंदर हमारे कैप्टन थे साकिब। आज के मैच के अंदर जो है australia vs Afghanistan के बीच में आपके कैप्टन कौन से रहने चाहिए। आप अपनी टीम को, मैं जानता हूं जजमेंट करके आखिरी मैचेस को ही देखकर बना रहे हो, आप गलत हो भैया। यहाँ पर कंडीशंस टोटली चेंज हो चुके हैं। तो आखिर आपको अपनी कॉम्बिनेशन बनानी कैसे है कि कल की तरह आज भी आप दबाकर पैसे कमा सको। ओल्ड सब्सक्राइबर्स सभी को कंग्रेचुलेसन, क्योंकि न्यू व्यूअर्स जो आए हो, मैं जानता हूं इस वर्ल्ड कप के अंदर आप दबाकर किसी ना किसी के चैनल को देखकर लॉस में हो, तभी ढूंढते ढूंढते हमारा चैनल आपको मिला होगा। तो डोंट वरी, सही जगह पर आए हो भैया। और आज फिर से हम मेहनत करेंगे, कंक्लूजन्स को जानेंगे, प्रेडिक्शंस करेंगे इस मैच को जो है australia और Afghanistan के बीच में, एंड पैसा लगाएंगे एंड दबाकर कमाएंगे। australia जो स्टार्ट बहुत गंदा था भाई, ऐसी फॉर्म में आई कि क्या ही बोले, सभी टीम के लिए टेंशन वाली बात है भाई। यहाँ तक कि मैं बोलूँगा इंडिया टीम के लिए भी, अगर गलती से भी सेमीफाइनल में कोई बैटल हो गया ना तो अपने को दिक्कत होने वाला है। और वहीं पर मैं बात करूँ Afghanistan की, तो इन्होंने थोड़े निराश किया भाई, रिसेंटली बड़े बड़े टीम्स को इन्होंने हराया, ठीक है। बहुत सारे नाम्स है आपके टीम में, हो सके अगर अभी तक आपने अपनी कॉम्बिनेशन बनाई होगी प्री फाइनल तो स्टीव स्मिथ भी होंगे। और मैं आपसे बोलूँ कि आप रिस्क ले लो तो आपको कैसा फील होगा, अरे बाप रे तुम क्या बोल रहे हो। आपके टीम में हो सके तो इब्राहिम भी हो गए, आपके टीम में रहमत शाह भी होंगे। लेकिन अगर मैं ऐसे ऐसे प्लेयर्स के बारे में बताऊँ आपको इस वीडियो के अंदर जिनका सिलेक्शन बहुत हाई है एंड वे उस हाई सिलेक्शन है उसका कोई मतलब नहीं, उतना वे परफॉर्म करने वाले नहीं है, तो वे छुपे हुए रुस्तम है कौन, इस मैच से रिलेटेड पूरा लॉजिक को समझेंगे, अपनी कॉम्बिनेशन बनाएंगे एंड एक केस में ये मैच हाई इन्वेस्टमेंट वाला रहेगा तो उस केस को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो बस आप अपना समय देना, हमेशा की तरह अगर प्रॉफिट कमाना है ना तो आपको अपना समय देना पड़ेगा भाई। मेहनत तो हम करके आपके लिए लेकर आते हैं और बस आपको अपना वक्त देकर कंक्लूजन्स को समझना है, तभी इस तरीके की विनिंग कर सकते हो। वरना दोस्तों हारना है तो किसी के चैनल को जाकर देखो। चलो मैं इंट्रो बजाता हूँ, वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूँ, for final updates must join our Telegram channel. Toss हो गया, लाइन अप आ गया, उसके बाद अगर कोई अपडेट आता है तो मैं यूट्यूब पर कैसे कवर करूँ भाई, तो वे चीज़ें मैं आपको टेलीग्राम पर बता देता हूँ, ठीक है। क्योंकि लास्ट मिनट्स के अपडेट को यूट्यूब पर कवर करना ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन पहले आप हर कंक्लूजन्स को जान लो, उसके बाद आराम से टेलीग्राम को ज्वाइन करना। एंड टेलीग्राम को अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो लिंक से ज्वाइन करने की कोशिश करो कि ओरिजिनल चैनल से जुड़ सको, ठीक है। और बाकी 1000 लाइक का टारगेट है, कल भी हमने रीच किया था एंड मैं जानता हूँ आपका प्यार एंड दुलार रहा तो हम आज भी रीच करेंगे। न्यू व्यूअर्स को नहीं पता वो लाइक करेंगे या नहीं करेंगे गिववे, तो मैं वीडियो में ऐसे करता नहीं, क्योंकि जब वीडियो पब्लिक होता है उसी समय गिववे रहता है, तो बहुत सारे लोग गिववे के लिए भी लाइक करते हैं। तो भाई ओल्ड सब्सक्राइबर्स लाइक करके शुरू जरूर करना एंड एक हज़ार लाइक का टारगेट है उसे कंप्लीट करना। चलो बढ़ते हैं मैच की तरफ। मैं लेकर चलता हूँ स्क्रीन पर, क्योंकि देखो क्या है ना कि कैमरा के सामने ज़्यादा देर बैठूंगा नहीं, मैं स्क्रीन पर डायरेक्ट लेकर चलता हूँ जहाँ पर स्टैट्स इन्फॉर्मेशन के साथ आपको बताता हूँ किसे रखना है किसे नहीं रखना है। मैच वानखेड़े क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर रहने वाला है मुंबई के ऊपर एंड ये जो वेन्यू है ना इसका कंडीशंस टोटली australia के प्लेयर्स को सूट करने वाला है। आप लोग बोलोगे ऐसा क्यों, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। एंड ऐसे जो कंडीशंस है उसमें Afghanistan की टीम थोड़ी सी फीकी पड़ जाती है। आखिरी मैच ही देखोगे, इंडिया बैटिंग फर्स्ट की, श्रीलंका के साथ हुए मैच था, इंडिया के प्लेयर्स ने बैटिंग को एंजॉय किया, श्रीलंका की टीम आई एंड इंडिया के पेस बॉलिंग अटैक को नहीं खेल पाई। क्यों? क्योंकि सेकेंड इनिंग के अंदर अंडर द लाइट्स बॉल का स्विंग लेना हो या दोस्तों पूरे मैच के अंदर एक्स्ट्रा बाउंस देखने का हो, तो ये चीज़ मैं इसी वजह से बोला कि australia के प्लेयर्स को सपोर्ट करेगी, क्योंकि उनके बॉलर्स कुछ इस तरीके से ही है जो एस इस वेन्यू के ऊपर अच्छा कर सकते हैं। एंड वहीं पर बैट्समैन दोस्तों ऐसे कंडीशंस के ऊपर तो खेलते हुए ही आ रहे हैं, क्योंकि australia के अंदर जितने भी ग्राउंड है इसी तरीके की बिहेव करती है, जहां पर एक्स्ट्रा बाउंस थोड़ी स्विंग देखने के लिए मिलती है। और वहीं पर Afghanistan, मैं इसलिए बोला कि इनको ये वेन्यू सपोर्ट थोड़ा कम करेगा, मतलब सपोर्ट नहीं करेगा, मतलब ऐसे कंडीशंस के अंदर ये टीम सही से नहीं खेल पाती है। इसका सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न है, क्योंकि जो Afghanistan की टीम है इस टूर्नामेंट के अंदर इनका सक्सेस होने का रीज़न सिर्फ और सिर्फ एक है, एंड वे रीज़न आप भी जानते हो, वे है इनकी स्पिन बॉलिंग अटैक, जिसके दम पर ही ये टीम अपने मैक्सिमम मैचेज को विन करते हुए आ रही है। बट इस मैच में भी स्पिन बॉलिंग अटैक को छोड़कर पेस बॉलिंग अटैक को चलना पड़ेगा। छब्बीस मैचेज हुए, पंद्रह बार बैटिंग फर्स्ट, ग्यारह बार चेस करने वाली टीम ने विन किया है। एंड इस छब्बीस ग्यारह में मैं बात करूँ तो वो दोस्तों आखिरी जो तीन मैचेज भी हुए इस वेन्यू के ऊपर, जो टीम बैटिंग फर्स्ट की है वही विन की है। और पॉइंट वाला एक बात आपके लिए ये और है कि australia इस मैच में दमखम रखेगी विन करने का। रीजन क्या, फॉर्म। रीजन क्या कि दोस्तों कंडीशंस का पूरी तरीके से सूट करना। और जब australia विन करेगी तो कंक्लूजन क्या निकलता भैया, australia के प्लेयर्स स्कोर करेंगे, योगदान देंगे। जब australia के प्लेयर्स अपनी टीम की विनिंग में योगदान देंगे तो australia के प्लेयर्स हमारी विनिंग में भी आपको योगदान देने वाले हैं। तो ये चीज़ आपको फैंटेसी के टीम में अप्लाई इस मैच में करना होगा। हेड टू हेड मैच भी रहा, australia का ही दबदबा रहा। australia के playing 11 के बारे में बात करूं तो इस मैच में मिच मार्श और साथ ही साथ ग्लेन मैक्सवेल दोनों अवेलेबल रहने वाले हैं। बट थोड़ा सा प्रॉब्लम क्या है कि मैक्सवेल का मैं कंफर्म नहीं हूं कि वे किसके जगह पर आएंगे, किसके जगह पर टीम बना भाई मतलब अपना जगह बनाएंगे टीम में किसके किस प्लेयर्स के जगह पर, क्योंकि australia भैया कोई भी लाइनअप लेकर उतर रही है आखिरी मैचेस से विन कर रही है। क्रिस ग्रीन के जगह पर तो कंफर्म है कि मिच मार्श आ जाएंगे, लेकिन मैक्सवेल का हम कुछ नहीं बोल सकते। तो playing 11 लगभग ये सेम दिखाई देगा, एक चेंजेस हो सकता है on the place of Chris Green, Mitch Marsh खेलते हुए दिखाई देंगे। नई बॉल से Mitch, Mitchell Starc, Josh Hazlewood confirm है इनका आना। और जैसे ही बॉल थोड़ी सी पुरानी होगी आठवें नौ वर्ष तक गेम आएगा, पैट कमिंस एक दो ओवर लेंगे। डेथ के अंदर Mitch Starc at Pat Cummins का कंफर्म है।
जॉस जॉस हेजलवुड के जगह पर मार्कस स्टोनिस आपको बॉलिंग कराते हुए दिखाई दे सकते हैं डेथ में। Afghanistan के साइड से शायद मुझे कोई चेंजेस दिखाई दे, क्योंकि लास्ट मैच में जो इनकी टीम थी उसके कंपैरिजन में एक चेंज हो सकता है एंड वे चेंज है नजूम अहमद का, क्योंकि स्पिनर्स का बहुत ज़्यादा इस वेन्यू के ऊपर रोल नहीं रहता, तो नवीन उल हक उनके जगह पर आ सकते हैं। नजूम बोल रहा हूँ नूर अहमद के जगह पर। बाकी ऑलमोस्ट प्लेइंग 11 सेम रहेगी। पावर प्ले के अंदर यमूर रहमान, मुजीबुर रहमान कंफर्म है, क्योंकि सामने दो दो लेफ्टी बैट्समैन हैं और उसके बाद फजल और फारूकी आएंगे एंड नवीन उल हक भी आएंगे। एंड देश में दोस्तों फजल और फारूकी, उमर जाई और नवीन उल हक सब आ जाते हैं भाई। अब देखो डेविड वार्नर, जिनका आखिरी चार में से तीन इनिंग्स बहुत खतरनाक रही थी। आपने इनिंग्स को देखा सही है, हेड टू हेड देखोगे थ्री मैच 291 रन 145 का एवरेज एंड ऑन द वेन्यू भी एक हंड्रेड लगा चुके हैं। अब देखो सामने एक स्पिन बॉलर रहेंगे, right arm off spin bowler, जो हो सकता है डेविड वार्नर और उनका बैटल हो, लेकिन मुजीबुर रहमान कुछ समय से फॉर्म में नहीं है, तो ये चीज़ वार्नर को एडवांटेज देगी। लेकिन हाँ, एक चीज़ सुन लो, एक पॉइंट सुन लो, वे पॉइंट ये है कि ये जो भी बड़ी इनिंग्स इनके बैट से आई थी उसमें इनका कैच जरूर छूटा था, वो 163 का हो या वो 104 का हो या वो 81 का हो। आगे बढ़ो, आगे आपको ट्रेविस हेड दिखाई देंगे, जरूरत पर थोड़ी बहुत बॉलिंग भी दे सकते हैं, जिस तरीके का फॉर्म में है बहुत शानदार है। न्यूजीलैंड के प्लेयर्स को इन्होंने जिस कदर पिकअप किया था ना, नेक्स्ट लेवल था। 109 रन भाई ने ठोका था। लास्ट मैच भी बहुत अच्छा था, लेकिन वही बाहर जाती हुई गेंद को ये मारने के चक्कर में स्लिप में कैच दे बैठे थे। एंड प्लस जरूरत पर ओवर्स भी ला सकते हैं, अगर ग्लेन मैक्सवेल नहीं खेलते हैं तो right arm off spin bowling यही कराएंगे एंड अगर ये बॉलिंग कराएंगे तो इनका कद काठी भर सकता है। मिच मार्श देखो hit and miss type situations में रिसेंटली लगातार रहे हैं। सामने एक प्लेयर है जिनका नाम राशिद खान है, इनसे बैटल हो सकती है। बट सबसे स्पेशल चीज़ क्या कि इन लास्ट टू मैचेज इन्होंने बॉल को टच किया, बॉलिंग भी कराया, तो हमारे लिए पिक बन सकते हैं। उसके बाद आते हैं स्टीवन स्मिथ, दो मैच 113 रन एंड संतावन का एवरेज है, 44, 18, 71, 70, 19, 45, 27। अब इस पॉइंट्स को ध्यान से सुनना, ये जो 44 और 80 की इनिंग आई थी इसमें दोस्तों चीज़ें कुछ इस कदर थी कि ये बाहर जाते हुए बॉल को स्पिन बॉलर्स को मारने की कोशिश में कैच दे बैठते थे। एंड ये चीज़ मैं आखिरी कुछ समय से देखते हुए आ रहा हूँ कि जो हमारे प्लेयर है स्टीव स्मिथ वे स्पिन के सामने फंस रहे हैं। प्लस अगर ये तीन नंबर पर बैटिंग नहीं करते हैं तो इनका कदकाठी वे नहीं रह जाएगा जो कि नॉर्मली हम जानते हैं। बात आई मानस लबुशांगे, अब या तो स्टीव स्मिथ या तो मानस लबुशांगे, दोनों में से किसी एक को ही आप पिक करने की कोशिश करो, क्योंकि मानस लबुशांगे का फॉर्म बहुत अच्छा है, क्लास और टच इतना खतरनाक है कि पूछो मत, कंसिस्टेंसी से स्कोर किए जा रहे हैं। एक शॉट इनके बैट से मैंने लास्ट मैच में भी नहीं देखी जो कि गलत था। अच्छे बॉल को रिस्पेक्ट देना एंड बुरे बॉल पर स्कोर करना ये अपना आदत बना चुके हैं एंड ये चीज़ आपको एक एडवांटेज देती है। लेकिन डिसएडवांटेज क्या है, पांचवें नंबर पर आकर बैटिंग करना, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टॉप फोर में से मिनिमम तीन को तो फ्लॉप कराना ही पड़ेगा, एंड इनकी बैटिंग अगर 30 ओवर से पहले आती है, 25 ओवर्स के आसपास आती है, तब आप एक बड़ी इनिंग का एक्सपेक्टेशन कर सकते हो। अदरवाइज आगे बढ़ो, आते हैं जॉस इंग्लिश, तीन और चौदह तेरह अंठावन पाँच छः पैंतालीस, ये रिसेंट फॉर्म है। क्या है, चांस is king वाला सिचुएशन इनके लिए रिसेंटली रहा है। थोड़ा सा hit and miss type situations में रहते हैं। लेग स्पिन इनका भी एक प्रॉब्लम बहुत बड़ा है, तो दिक्कत पड़ सकता है। राशिद खान है। आते हैं Marcus Stoinis, hard hitting batting दे देंगे एज आ फिनिशर आकर, और साथ ही साथ ओवर्स को डेथ में लाकर दे सकते हैं। लास्ट में चार ओवर बॉलिंग कराया, एक विकेट निकाला, पांच ओवर बॉलिंग कराया, दो विकेट निकाला। ऑन द वेन्यू भी एक्सपीरियंस है एंड आकर अंत में हार्ड हिटिंग बैटिंग दे सकते हैं, प्लस स्पिन को भी अच्छे तरीके से खेलते हैं। तो australia बैटिंग फर्स्ट करे तो कैप वीसी भी बनाकर चल सकते हो। आगे आपको दिखाई देंगे पैट कमिंस, दो विकेट और बैटिंग भी कर लेते हैं। हेड टू हेड में तीन विकेट, मिच स्टार्क तीन मैच सात विकेट, जॉस हेजलवुड एक मैच तीन विकेट। ये तीन नाम ऐसे हैं, आप बॉलिंग फर्स्ट में थोड़ा सा हेजलवुड पर रिस्क ले सकते हो, माफ करना है हेजलवुड एक मैच दो विकेट, लेकिन बॉलिंग सेकंड में आप पिक जरूर करना, क्योंकि अंदर द लाइट्स जब बॉल स्विंग लेगी तो australia के पेसर्स एंजॉय तगड़ा वाला करेंगे। एंड ऑन that case क्या पता जंपे की बॉलिंग ना आए एंड australia के पेसर्स ही अपना काम करके चले जाएं। बात आई जंपा की, तो देखो जो टीम है Afghanistan, उनके पास वर्ल्ड के खतरनाक लेग स्पिनर्स पाए जाते हैं। तो क्या है कि इनको स्पिन खेलने का बहुत अच्छे से हैबिट है, प्लस इस वेन्यू के ऊपर बहुत ज़्यादा स्पिनर्स को मदद नहीं मिलेगी, क्योंकि जंपा ने दो इनिंग्स के अंदर एक विकेट ही निकाला है। तो ऐसे केसेस में हो सकता है कि दोस्तों जंपा वे वैल्यू ना लेकर आए जो आखिरी पाँच मैचेस से लेकर आ रहे हैं, हर मैच में तीन तीन चार चार विकेट ठोके जा रहे हैं। तो आप एक रिस्क के तौर पर ट्राई कर सकते हो, ध्यान से सुनना, रिस्क के तौर पर, क्योंकि भाई नब्बे परसेंट के आसपास सिलेक्शन है एंड मैं आपसे बोल रहा हूँ कि रिस्क ले लो, तो भाई उसका रीजन यही है कि Afghanistan के प्लेयर्स को स्पिन खेलने का आदत है, प्लस दोस्तों इस वेन्यू के ऊपर ज़्यादा स्पिन होगी नहीं, तो क्या पता जंपा फ्लॉप भी हो सकते हैं एंड australia के पेस बॉलर्स ही सभी काम कर दें। दूसरी साइड सबसे पहले आते हैं इब्राहिम जदरान। अगर आप हेजलवुड को ट्राई कर रहे हो तो अवॉइड करने की ही कोशिश करो, क्योंकि रिसेंट फॉर्म खास नहीं रहा है। पर इनिंग्स सिर्फ एक आई पाकिस्तान के सामने, उससे पहले लगातार बैक टू बैक फ्लॉप ही रहे आखिरी दस पंद्रह मैचेस से। रहमतुल्लाह गुरबाज पेसर्स को खेल सकते हैं अच्छे तरीके से। हाँ, थोड़ा स्टार्क है, दिक्कत डालेंगे, लेफ्ट आर्म पेस के सामने फंसते हैं ड्यूरिंग बैट फर्स्ट, तो थोड़ा आप ज़्यादा उम्मीद कर सकते हो, लेकिन चेस में इनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम होता है। आखिरी पाँच छः इनिंग्स जो इन्होंने खेली है ड्यूरिंग चेस, सिर्फ एक ही टाइम इनका बैट से फिफ्टी निकला है, बाकी हर बार फ्लॉप ही रहे हैं। वे ये जीरो हो या ये दस हो, दोनों चेस में ही आया था। रहमत शाह, अब रहमत शाह दोस्तों बन चुके हैं भाई Afghanistan के मार्नस लबुशांगे और स्टीव स्मिथ, क्योंकि मैंने जब भी देखा अपने आप को समय दिया, अपने इनिंग को चलाया। स्पिन के सामने थोड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन दोस्तों australia के पास उतने क्वालिटी स्पिनर्स मेरे को दिखाई नहीं देते, तो one of the biggest trump card in this match आपके लिए बन सकते हैं। हजमतुल्लाह शाहिदी ये भी बहुत अच्छे तरीके से इनिंग बिल्ड कर रहे हैं, आखिरी तीनों मैच भैया नॉट आउट ही रहे, शॉट्स खेलते ही नहीं है भाई, सिंगल डबल से ही अपना रन स्कोर कर देते हैं। तो चाहो तो ट्राई कर सकते हो, मैक्सवेल खेलेंगे, थोड़ा रेड, रेड जोन में रहेंगे बट आगे बढ़ सकते हो। यहाँ से उमर जाई जब Afghanistan की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे at any cost pick, overs को डेथ में लेकर आएंगे, पांचवें नंबर पर बैटिंग देंगे, बॉलिंग बैटिंग दोनों से अपॉर्चुनिटी है, तगड़ा ऑप्शन बन जाएंगे। आते हैं आपको मोहम्मद नबी, तीन विकेट लास्ट मैच में निकाले, पिच स्लो थी जिसकी वजह से विकेट्स मिला। हेड टू हेड तीन मैच दो विकेट्स, बहुत सारा राइटी बैट्समैन है, शायद इनको विकेट फेंके इस मैच के अंदर, तो आप अवॉइड कर सकते हो। Rashid Khan head to head कुछ भी हो, बीबीएल के अंदर खेलने का एक्सपीरियंस, australia के प्लेयर्स किस तरीके से खेल सकते हैं उसका एक्सपीरियंस, तो एट एनी कॉस्ट पिक रहना चाहिए। बीबीएल खेलने का एक्सपीरियंस तो मुजीब के पास भी है, लेकिन फॉर्म खास नहीं है, प्लस बैटिंग फ्रेंडली पिच है। बात करूं नवीन उल हक की, ओवर्स को डेथ में लेकर आ सकते हैं, थोड़ा रन कंसीड करें लेकिन ड्यूरिंग बॉलिंग फर्स्ट थोड़ा विकेट निकाल सकते हैं, बट ऐसे वेन्यू के ऊपर फजल हक फरूकी से आप उम्मीद ज़्यादा रख सकते हो compare to Naveen ul Haq. Plus recently Afghanistan की टीम नवीन उल हक की ओवर्स भी काटे जा रही है। अब मैं बात करूँ टीम की, तो मैं आपको बताऊं तो देखो दोस्तों, अगर यहाँ पर australia की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो ही हमारे लिए मैच थोड़ा बेहतर रहेगा। ऐसे चेस करेगी तो लोग वन साइडेड australia को फेवर कर लेंगे, लेकिन बैट फर्स्ट करेगी तो कुछ टर्म्स हमें ज़्यादा मिल सकते हैं।
विकेट सेक्शन रहमतुल्लाह गुरबाज है, बैटिंग सेक्शन में डेविड वार्नर, ट्रेविस हेड और उसके बाद मिच मार्श एंड रहमत शाह को रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन में उमर जाई एंड मार्कस स्टोनिस को रखा है और बॉलिंग सेक्शन मैंने Starc, Rashid Khan, Naveen ul Haq and Josh Hazlewood को अपनी टीम में जगह दिया है। थोड़ा सा चेंजेस मैं कर सकता हूँ, हो सके मेरे कैप्टन लास्ट मिनट्स में मिच मार्श को बना दूँ। अभी मैंने cap David Warner and vice captain मैंने उमर जाई को रखा है। मिच मार्श इसलिए क्योंकि थोड़ी बहुत हार्ड हिटिंग बैटिंग दे देंगे, बट दिक्कत हो रहा है स्पिन के सामने है, प्लस आपको ओवर्स भी ला कर दे सकते हैं, तो इस वजह से मैं इस टूर्नामेंट के अंदर ऑलराउंडर्स पर ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ कैप एंड वीसी के लिए। ठीक ठीक है, क्योंकि बैट्समैन कभी चल जा रहे हैं कभी नहीं चल रहे, ऑलराउंडर्स जिनके पास अपॉर्चुनिटीज़ दबा कर है, हर टीम के पास कोई ना कोई है, तो उन पर हम भरोसा कर सकते हैं। बाय the way देखना पड़ेगा क्या रहेगा टॉस, क्या रहेगा लाइनअप, उस हिसाब से final updates on the Telegram link in description plus comment section. जय हिंद भाइयों।